इस बार जीवन परिचय कैसे लिखना है। यूपी बोर्ड एग्जाम 2023 16 फरवरी को आपका एग्जाम है और ऐसे में आपको बड़ी चिंता सता रही है कि इस बार थोड़ा सा सोलह फरवरी को आप जब हिंदी का पेपर देंगे, यानी क्लास टेंथ के विद्यार्थी, तो आपको जीवन परिचय कैसे लिखना होगा, इस बात की चिंता बहुत आपको है और होनी भी चाहिए, क्योंकि जीवन परिचय के तमाम तरीके हैं आपके। मैं पहले तरीके बता चुका हूं, मैं वो भी सही तरीके हैं, लेकिन जो नया तरीका यूपी बोर्ड ने कहा है कि आप ऐसे लिखिए, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, ऐसे भी जीवन परिचय लिख सकते हैं। यूपी बोर्ड ने क्या कहा है हिंदी के संबंध में, आइए हम दिखाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे यूपी बोर्ड की वेबसाइट पे हाई स्कूल परीक्षार्थियों के लिए सुझाव, फिर यहाँ पर आप जब आप जाएंगे तो यहाँ देखेंगे हाई स्कूल परीक्षार्थियों के लिए बोर्ड परीक्षा के संबंध में महत्वपूर्ण सुझाव। तो यहाँ पर जब हिंदी की सुझाव की बात आती है तो हिंदी में बताते बताते विश्लेषण करते करते हम बता भी चुके हैं कि यहाँ पर एक जीवन परिचय का थोड़ा सा फॉर्मेट दिया है कि आप फ्लो चार्ट का प्रयोग करें। लेखक एवं कवि का जब भी जीवन परिचय लिखें तो लिखते समय फ्लो चार्ट का प्रयोग करें, जैसे जन्म स्थान, माता पिता, भाषा शैली, कृतियां, मृत्यु। तो आप इस तरीके से आप प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो जरूरी नहीं कि हर हर जीवन परिचय में सेम ऐसी ही हेडिंग्स हो, भाषा शैली हो, कृतियां हो या माता पिता हो। मान लो किसी के पिता की नहीं जानकारी है या माता की नहीं है नाम की, तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैं बता रहा हूं कि यहां पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हमने जीवन परिचय आपको दिया है, ठीक है। ये तो आना तय है, 2013 से लगातार आ रहा है 2022 तक ये जीवन परिचय। Very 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 most important जीवन परिचय है ये, ठीक है, तो इसे कतई भूलना नहीं है। सबसे पहले आप फ्लो चार्ट बनाएंगे तो सिंपल सा यहां पर लिखेंगे जीवन परिचय और फिर लिखेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आपको केवल ब्लू और ब्लैक दो ही पेन का प्रयोग करना है। स्केच पेन का हमने यहां पर प्रयोग किया है, आप कर सकते हैं, लेकिन वो भी ब्लू और ब्लैक होना चाहिए। स्केच पेन का बिल्कुल प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि मैंने सदैव इसका प्रयोग किया है स्केच पेन का हेडिंग डालने में। लेकिन शर्त यह होती है कि कॉपी के इस पार से उस पार तक आपका स्केच पेन छपे ना, कॉपी को गंदा ना करे। तो आप सिंपल सा यही ट्रिक अपनाएंगे। जन्म यहां पर आपने डाला, फिर जन्म कितना अठारह सौ चौरासी ईस्वी, और मृत्यु उसी के साथ आप डाल दीजिएगा। मेरे हिसाब से आप लिखिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। मृत्यु में आप 1941, यानी कुल मिला के यही आपको देख करके एग्जामिनर नंबर दे देगा। वो समझ जाएगा कि भैया ये लड़का होशियार है और इसने जीवन परिचय को अच्छे तरीके से याद किया है। लेकिन यहां पर ये चीजें सही होनी चाहिए। पिता का नाम, जन्म स्थान, प्रारंभिक शिक्षा, कार्य, प्रमुख रचनाएं, ये सब चीजें जब आप फ्लो चार्ट में प्रयोग करते हैं यहाँ की जो देखो, यहाँ की हेडिंग जरूरी नहीं जो हमने डाली वही हो, किसी में आपको शिक्षा दीक्षा भी डालनी पड़ सकती है, नहीं किसी में प्रारंभिक शिक्षा, किसी में उच्च शिक्षा, किसी में कार्य, किसी में लेखन शैली, किसी में भाषा शैली भी बढ़ सकती है, ठीक है, वो अपने अपने जीवन परिचय के अनुसार। लेकिन जितने हमको, मैं सारे जीवन परिचय आपको करा दूंगा लगभग बोर्ड तक, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। 16 फरवरी को आप टेंशन ना लीजिए, जीवन परिचय आपको कंप्लीट हो जाएंगे, काव्य के भी और गद्य के भी, ठीक है। तो दो आपको गद्य में तैयार करने हमने कहा था, वही दो तैयार कर लीजिएगा। तो अब अगर ये आप सही लिखते हैं, ठीक है, ये आप अगर सही लिखते हैं तो बिल्कुल आपको नंबर यहीं से ही मिल जाएंगे, आगे वो पढ़ेगा ही नहीं एग्जामिनर, लेकिन पढ़ लिखना आपको सही है क्योंकि पढ़ भी सकता है भैया, ये बात आप ना भूलिएगा, क्योंकि हर एग्जामिनर हर तरीके का होता है, लेकिन अधिकतर एग्जामिनर यहां पर देख करके आपको 5 नंबर दे ही देंगे, नो टेंशन, ठीक है। तो ये बिल्कुल ऐसे ही फ्लो चार्ट आप तैयार बना बना करके तैयार करना है। अब चलते हैं हम पूरे ब्लू और ब्लैक पेन का इस्तेमाल आपको करना है। अब हम चलते हैं, कहां पे चलते हैं, हम आपको पूरे जीवन परिचय से परिचित कराते हैं कि अगर आपने ऐसे लिखा तो इससे ज्यादा आपको याद ही नहीं करना है, इतना ही थोड़ा सा, बस बहुत ज्यादा थोड़ा सा याद करेंगे। जन्म अठारह सौ चौरासी, ठीक है, जन्म कितना है सोलह सौ चौरासी, ठीक है, अठारह सौ चौरासी जन्म आपका अठारह सौ चौरासी और मृत्यु आपकी उन्नीस सौ इकतालीस, ठीक है। पिता कौन है, पिता का नाम लिखेंगे चंद्रबली शुक्ल, इनकी माता का कहीं कहीं पर जिक्र है, कहीं कहीं पर नहीं लिखे तो पिता का लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं। स्थान, स्थान या लिख सकते हैं या फिर यहां पर जन्म स्थान, दोनों बातें। बस्ती जिले के अगोना ग्राम में जन्म। प्रारंभिक शिक्षा मिशन स्कूल मिर्जापुर में। कार्य क्या किया, आलोचक हैं, इतिहासकार हैं और निबंधकार हैं, इतिहासक, इतिहासकार, आलोचक और निबंधकार। प्रमुख रचनाएं चिंतामणि, विचार विधि, रश्मिमांसा। कहता है हाई स्कूल के विद्यार्थियों, टेंथ में आपको कहता है कि एक जीवन परिचय लिखते हुए कि एक कवि की किसी एक रचना का नामोल्लेख कीजिए, या फिर कहेगा प्रमुख रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। तो प्रमुख रचनाएं दो चार ही होती हैं, ठीक है, प्रमुख रचनाएं आपकी दो चार ही होती हैं, समझ गए आप। तो वही प्रमुख आपको याद करना है। जीवन परिचय आप यहां पर हेडिंग डालेंगे, फिर उसके नीचे जरूर केवल फ्लो चार्ट ही बना के नहीं रोक रोकना है, जीवन परिचय भी नीचे हेडिंग डालेंगे, ठीक है, पूरे नंबर लेने के लिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म, अब वही तो बात हम लिख रहे हैं नीचे, अठारह सौ चौबीस ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। हाई स्कूल परीक्षा मिर्जापुर के मिशन स्कूल से उत्तीर्ण की। इंटर की परीक्षा अंतिम वर्ष में छूट गई, ठीक है। मिर्जापुर के न्यायालय में नौकरी कर ली, किंतु किसी कारण से छूट गई। मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला के अध्यापक हो गए। साथ ही पत्र पत्रिकाओं में इनके लेख प्रकाशित होने लगे। काशी हिंदू विश्वविद्यालय में प्राध्यापक पद पर नियुक्त हुए। फिर हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर कार्य किया। सन उन्नीस सौ इकतालीस में ईस्वी में हिंदी का यह प्रसिद्ध आलोचक पंचतत्व में लीन हो गया। इतना लिखने के बाद आप थोड़ी सी हेडिंग डालेंगे, कृतियां। कृतियां हेडिंग डाल देंगे। कृतियां हेडिंग जब डालेंगे तब क्या लिखेंगे, आपको प्रमुख कृतियां लिखनी है, लिखेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल की प्रसिद्ध कृतियां इस प्रकार हैं: चिंतामणि, विचार विधि, रचमीमांसा, हिंदी साहित्य का इतिहास आदि। एक लिख, एक रचना लिख देंगे तब भी काम चलेगा, वो एक ही पूछता है आपके पेपर में, ठीक है। बाकी आप, हम आपको रेकमेंड करेंगे कि कम से कम अगर किसी लेखक की 20 रचनाएं हैं तो उसकी 8 से 10 रचनाएं जरूर लिखें, यानी 50% उसकी रचनाएं जरूर तैयार कर लें, क्योंकि ये काम आपका जो गद्य पद्य साहित्य का इतिहास आता है उसमें भी काम आएंगी ये रचनाएं। तो पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा, टेलीग्राम Gyansindhucoachingclasses के नाम से। दूसरी बात, डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक है और इसी लिंक से आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, रिवीजन क्लास की और भी पीडीएफ भी आपको मिल जाएंगी। धीरे धीरे रिवीजन क्लास की सारी पीडीएफ आपको मिलती रहेंगी, वहीं पर सब कुछ मिल जाएगा। धन्यवाद। शेयर कर दीजिए, जितना हो सके उतना शेयर कर दीजिए, बहुत ज़्यादा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम हो रही है। इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन आपको मिल गया।